Hello everyone welcome back to the channel इस वीडियो में Grand Vitara sigma यानी कि बेस मॉडल के सारे फीचर्स के बारे में सारी डिटेल्स में बताने वाला हूं तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये है ग्रैंड विटारा का बेस मॉडल यानी कि sigma variant. चाबी से शुरुआत करते हैं, लॉक अनलॉक ऐसे दो ऑप्शंस मिलते हैं। पीछे सुजुकी का लोगो है, ब्लैक फिनिश है। लॉक करने के ऊपर आपको एक सायरन और अनलॉक करने के ऊपर दो सायरन बजेंगे। अब ये बेस मॉडल तो कहीं से भी किसी भी एंगल से नहीं लगती है। फ्रंट में डीआरएल्स मिलते हैं, यहाँ पर नीचे की तरफ प्रोजेक्टर, हैलोजन प्रोजेक्टर है हालांकि, लेकिन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं। क्रोम इंसर्ट उसी तरह की टॉप मॉडल में भी ऐसी आती है, बेस मॉडल में भी ऐसी आती है। फ्रंट से अगर आप चेंजेस की बात करें ना तो 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलता, उसके अलावा हैलोजन प्रोजेक्टर्स मिलते हैं। ये दोनों चीजों के अलावा आपको बाकी सारी गाड़ी फ्रंट से सेम ही दिखने वाली है, बेस मॉडल हो या टॉप मॉडल हो, कोई भी डिफरेंस आपको फ्रंट से दिखाई नहीं देगा। टॉप मॉडल का भी वैसे वीडियो बनाया मैंने separately, link I button description में मैं दे दूंगा। मैं आपको ना बॉनेट हुड दिखा देता हूँ, तो बॉनेट हुड को कर लेते हैं ओपन। यार बॉनेट हुड का वेट काफी अच्छा है, तो बिल्ड क्वालिटी का अगर आपको बॉनेट हुड उठा के फील लेने की आदत है ना, तो यहाँ पर तो बिल्ड क्वालिटी की काफी अच्छी फील आपको आने वाली है। बॉनेट हुड का वेट तो बहुत ही बढ़िया है। इस गाड़ी में आपको केवल पेट्रोल इंजन ऑप्शन ही मिलता है। 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन है, स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ है, जो 102 bhp की पावर और 136 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और ये इंजन आपको बढ़िया सी माइलेज भी निकाल करके देगा, जो A R A I claimed mileage है वो है 21.1 किलोमीटर पर लीटर की। अब साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं, तो साइड में आप देखोगे टर्न इंडिकेटर ORVM के ऊपर माउंटेड है और यहाँ पर आपको 17 इंच के स्टील रिम्स मिलते हैं, ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे, ABS, EBD, brake assist, traction control, सारे सेफ्टी फीचर्स आपको मिलते हैं इस गाड़ी में। और सेफ्टी के मामले में आपको इतना कंसर्न होना नहीं चाहिए क्योंकि ये गाड़ी बेस्ड है एस क्रॉस वाले प्लेटफॉर्म पे, तो यहाँ पर सेफ्टी का काफी अच्छा ध्यान रखा गया है। एस क्रॉस काफी अच्छी और मजबूत गाड़ी थी, तो उसी हिसाब से आपको ग्रैंड विटारा में भी सेफ्टी काफी अच्छी मिलने वाली है। यहाँ पर जो व्हील कवर्स है ना, उसका डिजाइन भी काफी बढ़िया लग रहा है यार, आप देख लो। अलॉय व्हील्स लगाने की कोई इतनी खास जरूरत है नहीं, व्हील कवर से भी काम चल जाएगा। बड़े खूबसूरत व्हील कवर्स यहाँ पर दिए हैं, कंप्लीट साइड बॉडी क्लैडिंग मिल जाती है और रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है यहाँ पर। Passive keyless entry driver side door के ऊपर है और पैसिव कीलेस एंट्री आपको मिलेगी को ड्राइवर साइड डोर के ऊपर भी, तो दोनों ही साइड पैसिव कीलेस एंट्री मिल जाती है। साइड से आप कंप्लीट लुक देख लो यार, यहाँ पर साइड में ना रूफ रेल्स मिसिंग है, उसके अलावा साइड में कोई भी चेंजेस करने की ऐसी एज सच जरूरत नहीं है। अब एसयूवी के ऊपर लोग आजकल क्यों जा रहे हैं, तो मेन रीजन ग्राउंड क्लियरेंस का होता है। इस गाड़ी में आपको 210 mm का यानी कि 210 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है, जो इसके कंपटीशन है उसमें आपको 190, 195 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा, लेकिन इस गाड़ी में आपको 210 का मिल रहा है, जो कि उनसे कहीं ज्यादा है। और इस गाड़ी को आप बिंदास खराब सड़कों के ऊपर से भी ले जा सकते हो, कहीं से भी ये गाड़ी नीचे से हटने का कोई डर नहीं रहेगा आपको। और ये गाड़ी का वेट लगभग 1150 किलो का है। लुक के लिए आप एलॉय व्हील्स लगवा सकते हो टॉप मॉडल वाले, रूफ रेल्स लगवा सकते हो, और बाकी गाड़ी वैसी की वैसी ही है। क्रोम डोर हैंडल वगैरह आपकी मर्जी है, लगवाना है तो लगवाओ, नहीं तो चलेगा वैसे भी। रेयर की बात करें तो यहाँ पर गाड़ी शानदार दिखती है। हालांकि बेस वेरिएंट में आपको रेयर विंडशील्ड के ऊपर वाइपर और वॉशर तो नहीं मिलता, लेकिन डीफॉगर जरूर मिलता है और हाई माउंट स्टॉप लैंप वगैरह भी दिया गया है। कंप्लीट एलईडी टेल लैंप मिलता है, ऊपर शार्क फिन एंटीना है। यहाँ पर ग्रैंड विटारा की बैजिंग है, स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग भी इस मॉडल में मिल जाती है। तो आपको बेस वेरिएंट से ही स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी जो है वो इस गाड़ी में मिलने वाली है। नीचे की तरफ आपको मिलती है सिल्वर इंसर्ट, यहाँ पर रिवर्स लाइट, टर्न इंडिकेटर और नीचे की तरफ एक रिफ्लेक्टर लाइट मिलता है। अब टेल गेट ओपन करके दिखाता हूँ आपको मैं बूट स्पेस वगैरह कितनी मिलती है। तो टेल गेट ओपन करने के लिए आपके पास एक तो रिक्वेस्ट सेंसर है, गाड़ी लॉक होगी तो इस रिक्वेस्ट सेंसर की मदद से आप अनलॉक करके मैग्नेटिक टच बटन है उसकी मदद से टेल गेट ओपन कर सकते हो। ओपनिंग काफी वाइड है, यहाँ पर लंबे लोग भी खड़े होकर आसानी से सामान लोड अनलोड कर सकते हैं। एक चीज आपने नोटिस की होगी, यहाँ पर पार्सल शेल्फ नहीं है, एज एक्सेसरी आप लगवा सकते हो। 60-40 स्प्लिट सीट्स है, तीनों ही सीट्स को एडजस्टेबल हेडरेस्ट है। यहाँ पर बूट स्पेस बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। एग्जैक्ट बूट स्पेस की फिगर्स जो है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। बूट स्पेस काफी अच्छा है। यहाँ पर भी आपको कुछ स्टोरेज स्पेसेस दोनों तरफ मिल जाती है। हालांकि लगेज लैंप वगैरह, बूट लैंप वगैरह नहीं है। यहाँ पर लगेज हुक्स मिल जाते हैं, एक तरफ लगेज हुक मिलता है, दूसरी तरफ लैंप लगाने के लिए जगह मिल जाती है। तो एक्सेसरी के तौर पर आप यहाँ पर बूट लैंप लगवा सकते हो। अब स्पेयर व्हील इस तरफ मिल जाता है, टूल किट वगैरह सारी चीजें दी है यहाँ पर। और स्पेयर व्हील के साइज की बात करें तो साइज भी आपको दिखा देता हूं मैं, two one five by sixty R seventeen, यानी कि फुल साइज का स्पेयर व्हील आपको इस वेरिएंट में मिल जाता है, जो कि काफी बढ़िया चीज है। और ओवरऑल बूट स्पेस काफी बढ़िया है। 60-40 स्प्लिट सीट्स है, तो अगर आपको बूट स्पेस और भी ज्यादा चाहिए तो सीट फोल्ड करो और अपना सामान आप बड़े आसानी से अकोमोडेट कर सकते हो। अब चलते हैं रेयर में, और रेयर में कितनी स्पेस मिलती है ना वो सारी चीजें मैं आपको क्विकली बता देता हूँ। अब गाड़ी को करना पड़ेगा अनलॉक। दो बार अनलॉक करने के ऊपर रेयर का दरवाजा खुलता है। एक बार अनलॉक करोगे तो सिर्फ ड्राइवर डोर अनलॉक होगा, बाकी तीनों दरवाजे अनलॉक करने के लिए आपको दूसरी बार अनलॉक करना होगा गाड़ी को। डोर पैड्स क्विकली बता देता हूँ, black and brown interior colours में मिलते हैं। बेस मॉडल से ही आपको डुअल टोन फिनिश मिल जाती है, ऐसा नहीं है कि बेस मॉडल है तो सिंगल टोन दे दिया, ऐसी कोई कंजूसी वाली बात नहीं है। सिल्वर इंसर्ट वगैरह भी यहाँ पर दी है और इस तरफ सॉफ्ट टच मटेरियल भी दिया है। सच बताऊं तो ये महसूस करने में ना काफी अच्छा लगता है। इसके बाद आप इसमें चाहे तो लेदर वेदर भी लगवा सकते हो, तो टॉप मॉडल वाली फील तो जरूर आएगी आपको इस गाड़ी में। बॉटल होल्डर स्टोरेज स्पेस इस तरफ है, स्पीकर लगाने के लिए यहाँ पर जगह दी गई है। अब यहाँ पर रेयर में मैं आपको बैठकर दिखाता हूँ। तो बैठ चुका हूँ मैं रेयर सीट के ऊपर, दरवाजा कर लेते हैं बंद। फ्रंट सीट अपने हिसाब से मैंने एडजस्ट की है, स्कूप्ड आउट सीट है, प्लास्टिक है इसलिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा कम स्पेस दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर मैगजीन होल्डर्स दोनों ही साइड है, दोनों ही सीट्स के पीछे मैगजीन होल्डर्स मिल जाते हैं। नी रूम देखो, ये देखो, साढ़े तीन इंच का लगभग नी रूम मुझे मिल रहा है, कोई भी कमी नहीं है नी रूम में, लेग रूम में भी कोई कमी नहीं है। अंडर थाई सपोर्ट भी काफी शानदार है, यहाँ पर भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। रेयर एसी वेंट्स भी आपको मिल जाते हैं, तो कंफर्ट एंड कन्वीनियंस का भी ख्याल रखा गया है। नीचे मोबाइल रखने के लिए एक जगह मिलता है, लेकिन इस तरफ कोई चार्जिंग पोर्ट्स वगैरह नहीं मिलते हैं, तो ये एक चीज़ है जो मिसिंग है इस मॉडल में। और हेडरूम की अगर बात करें तो मेरी हाइट फाइव टेन है, हेडरूम लगभग इतनी है, डेढ़ इंच की हेडरूम मुझे मिल रही है, कोई भी शिकायत नहीं है। यहाँ पर सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल है, काफ़ी कुशनी है। यहाँ पर एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है, तो कंफर्ट के मामले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और एक और अच्छी चीज़ मैं आपको बताऊँ कि आपको इस गाड़ी में रेयर में तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे यहाँ पर, और तीनों ही सीट्स के लिए थ्री पॉइंट सीट बेल्ट्स आपको बेस मॉडल से ही मिलने वाले हैं। ये सेफ्टी पर्पस से काफ़ी अच्छी चीज़ है, हर एक गाड़ी में होनी चाहिए। ग्रैंड विटारा ने चालू कर दिया है, बाकी कार मेकर्स भी इस चीज़ को होपफुली फॉलो करेंगे तो अच्छा होगा। सेंटर में आपको आर्म रेस्ट भी मिल जाता है, तो बेस मॉडल में बचा ही क्या है देने के लिए। ये देखो, ये आर्म रेस्ट ना यहाँ पर टक इन कर दिया है, तो अगर आपको बीच में किसी इंसान को बिठाना होगा ना, तो आर्म रेस्ट आप कुछ इस तरह से टक कर सकते हो इस हुक के अंदर। और यहाँ से अगर आपको आर्मरेस्ट खोलना है तो इसे अनहुक करके, यार ये तो थोड़ा सा प्रॉब्लम वाली बात है यार, अनहुक करना तो इतना आसान है नहीं। कर दिया मैंने फाइनली। दो कप होल्डर्स भी आपको आर्मरेस्ट के अंदर मिल जाएंगे, तो कंफर्ट के मामले में आपको कोई भी शिकायत नहीं होने वाली। और रेयर सीट के विड्थ की बात करें तो विड्थ भी काफी डिसेंट है, तीन मीडियम साइज के एडल्ट्स बड़े आसानी से यहाँ पर बैठ सकते हैं। शोल्डर रूम वगैरह में भी उनको कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। ये तो हो गई सारी रेयर की बातें। अब चलते हैं फ्रंट में, और बेस मॉडल में फ्रंट में भी काफी अच्छी अच्छी चीजें दी है, वो मैं आपको बताता हूँ। अब मैं आ चुका हूँ इस गाड़ी के फ्रंट सीट के ऊपर। नॉर्मल राउंड स्टीयरिंग व्हील है, लेदर रैपिंग वगैरह कुछ नहीं है। यहाँ पर सिल्वर इंसर्ट है। इस तरफ ना कंट्रोल्स दिए हैं स्टीयरिंग माउंटेड, लेकिन इंफोटेनमेंट नहीं है। तो जैसे आप इंफोटेनमेंट यहाँ पर लगवाते हो उसके साथ आप ये कंट्रोल्स कनेक्ट कर सकते हो। ये एक बहुत ही बढ़िया चीज है। आफ्टर मार्केट आपको स्टीयरिंग खोलकर कंट्रोल्स वगैरह लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है। मारुति ने इसका पूरा ख्याल रखा है, आपको ऑलरेडी कंट्रोल्स दे दिए हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ एक इंफोटेनमेंट लेना है, लगाना है और ये कंट्रोल्स के साथ उसकी फिटिंग कर देनी है, बस आपका काम हो गया। अब यहाँ पर क्रूज कंट्रोल वगैरह बेस मॉडल में उम्मीद भी मत करना और मिलता भी नहीं है। ड्राइवर साइड एयरबैग इस तरफ है, को ड्राइवर साइड एयरबैग इस तरफ है, और इस वेरिएंट में आपको दो एयरबैग्स ही मिलते हैं। स्टीयरिंग व्हील टिल्ट के साथ टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट भी है, तो बेस मॉडल से ही आपको चारों एडजस्टमेंट्स मिल जाती है, जो कि काफी बढ़िया चीज है। इस तरफ है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन। अब इतने फीचर्स देखकर आप सोच रहे होंगे कि ये इंसान सच में बेस मॉडल का रिव्यू दे रहा है या किसी अपर वेरिएंट को बेस मॉडल बता रहा है। नहीं भाई, सुनो मेरी बात, ये बेस मॉडल ही है जिसमें आपको इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो नॉर्मल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, बीच में है एमआईडी स्क्रीन। एमआईडी स्क्रीन आपको बाकी मारुति कार जैसे बलेनो हो गई, ब्रेजा हो गई, कुछ उसी तरह की मिलने वाली है, और उसे कंट्रोल करने के लिए आपके पास टॉगल्स ऊपर की तरफ यहाँ पर है।
इससे आप सारी इंफॉर्मेशन वगैरह जो है एक्सेस कर सकते हो। इस तरफ भी एक टॉगल है, इससे आप ट्रिप ए ट्रिप बी वगैरह सेट कर सकते हो। सारी वार्निंग लाइट्स वगैरह है इस तरफ। यहाँ पर वाइपर कंट्रोल्स के टॉगल है और यहाँ पर हेडलैम्प कंट्रोल्स के सारे टॉगल है। डोर पैड्स की बात करें तो डुअल टोन फिनिश में डोर पैड्स है, ब्लैक है, ब्राउन है और बेस मॉडल में भी आपको यहाँ पर सॉफ्ट टच मटेरियल है, फैब्रिक फिनिश है, कभी होल है, all four power window, mirror adjustment controls. और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, इस बटन की मदद से आप बेस मॉडल में मिरर फोल्ड एंड अनफोल्ड भी कर सकते हो। यहाँ पर सिल्वर इंसर्ट है, bottle holder, storage space, speaker की प्लेसमेंट इस तरफ है, स्पीकर नहीं है, सिर्फ प्लेसमेंट के लिए जगह मिलती है। यहाँ पर बेस मॉडल में भी ये देखो हाइट एडजस्टेबल सीट दी है यार, मतलब eight way manually adjustable seat आपको बेस वेरिएंट से ही मिल जाती है। सेंटर कंसोल में सिर्फ इंफोटेनमेंट मिसिंग है जो आप आफ्टर मार्केट या शोरूम एंड से एज एक्सेसरी लगवा सकते हो। एक और चीज की जरूरत है वो है रिवर्स पार्किंग कैमरा। इसके अलावा इन दो चीजों के अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है इस गाड़ी में। यहाँ पर हजार्ड लैम्प का switch, automatic climate control AC unit base model से ही, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने का button, idle start stop on off करने का बटन, यहाँ पर 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, यहाँ पर हालांकि यूएसबी और ऑक्स इनपुट वगैरह कुछ नहीं है। मोबाइल रखने के लिए जगह इस तरफ है और बेस मॉडल में आपको सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन का ही ऑप्शन आता है, तो जिसको ऑटोमेटिक चाहिए उनको जबरदस्ती अपर वेरिएंट्स ही लेने होंगे। बेस मॉडल मैनुअल वालों के लिए है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। यहाँ पर थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग की है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, इसे इग्नोर किया जा सकता है। बाकी इतने आपको फीचर्स दिए है कि ये छोटी मोटी चीजें तो आप वैसे भी आफ्टर मार्केट लगवा सकते हो, छोटी सी चीज है, इतनी बड़ी कोई बात है नहीं। लेदर रैपिंग हालांकि यहाँ पर है। यहाँ पर चाबी रखने के लिए डेडिकेटेड स्पेस है, यहाँ पर दो कप होल्डर्स है, हैंड ब्रेक लीवर इस तरफ है। और ये देखो एक और चीज, स्लाइडिंग वाला front armrest with storage space. और क्या चाहिए आपको बेस मॉडल से? ब्राउन, ब्लैक, सिल्वर ऐसा ट्रिपल टोन वाला डैशबोर्ड है। डैशबोर्ड दिखने में बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही स्टाइलिश और अप मार्केट फील देती है ये गाड़ी। और ये ब्राउन कलर ना इसको और भी थोड़ा सा ना प्रीमियम वाला एहसास दिलाता है। ग्लव बॉक्स की साइज भी डिसेंट है, कूलिंग फंक्शन वगैरह कुछ नहीं है, ना ही ग्लव बॉक्स में आपको कुछ लैंप वगैरह मिलेगा, लेकिन साइज काफी अच्छी खासी रखी गई है। Manual day night adjustable IRVM है, ऊपर की तरफ दो हैलोजन कैबिन लैंप्स है, माइक्रोफोन की प्लेसमेंट इस तरफ है, ड्राइवर साइड सनवाइजर के ऊपर भी आपको वैनिटी मिरर मिलता है। लाइट नहीं है लेकिन ये शटर वगैरह दिया है यार, कितनी बढ़िया चीज है। मतलब ये देखो को ड्राइवर साइड पे भी आपको वैनिटी मिरर मिलता है। मतलब कॉस्ट कटिंग इन्होंने कहीं की नहीं है। इतनी बढ़िया गाड़ी, इतनी बढ़िया प्रोडक्ट आपको दे दी है, अब इसके अलावा आप क्या ही मांगोगे। दूसरे ब्रांड्स में तो आपको भरपूर सारी कॉस्ट कटिंग देखने को मिलेगी, वही मारुति ने इस मामले में बिल्कुल कंजूसी नहीं की है। सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा है, क्योंकि ये एस क्रॉस वाले प्लेटफॉर्म पे बनी है तो सेफ तो ये होने वाली है गाड़ी। उसके अलावा आपको इतने भर भर के फीचर्स दिए हैं, इंफोटेनमेंट और रिवर्स कैमरा लगाओ और टॉप मॉडल की तरह चलाओ यार इस गाड़ी को। एलॉय व्हील्स भी आपको लगाने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, अगर आप चाहते हो तो लगवा सकते हो।
नहीं तो फिर अलॉय व्हील्स भी नहीं लगाए तो भी वो जो टायर प्लेट दिए इन्होंने वो भी काफ़ी बढ़िया है। और टायर प्लेट्स, टायर कवर्स जो है वो भी बेस मॉडल से ही दिए हैं इन्होंने। तो दोस्तों यही था मेरा आज का रिव्यू वीडियो Grand Vitara के बेस यानी कि सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट का। I hope आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए। मिलते हैं किसी ऐसी ही अगली रिव्यू वीडियो में, तब तक के लिए drive safe, take care, bye bye.